हेलो गाइस, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट, जितनी भी इंपॉर्टेंट सूचना आज के न्यूज़पेपर में निकल के आई है, वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें तो उससे पहले आप सभी लोगों को हम बता दें कि जो भी साथी चैनल पर नए, प्लीज आप पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो आज हम बात करने वाले हैं यूपी ट्रिपल एस सी VDO की बेस्ट बुक के बारे में। तो चक्षु पब्लिकेशन की ये बुक आप देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर, जो कि प्रतियोगात्मक परीक्षा भर्ती परीक्षा 2022 के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी एवं समाज कल्याण पर्यवेक्षक की जो सामान्य चयन है, ये बुक हमें आपको मिलेगा क्या खास खास चीजें, तो आपको बता दें 20 प्रैक्टिस पेपर, दो सॉल्व पेपर 2015 और 2016 का और जाएंगे। यहां पर अगर आप बात करिए, यहां पर हम दिखा दें आपको इसमें है क्या, तो पूरे सिलेबस के अकॉर्डिंग इस बुक को है। अगर आप चाहते हो तो इस बुक को अब यहां देख लीजिए, पूरा दिया गया है किस एग्जाम में कितने कितने क्वेश्चन आएंगे, किस किस सेक्शन से आएगा, और पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग जो ये तैयार की गई है बुक। ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन बिल्कुल सटीक तरीके से हैं, इसके एक्सप्लेनेशन भी सटीक तरीके से लिखे हैं। तो ये बुक आपको मार्केट में भी मिल जाएगी। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया, आप वहां से भी जाकर ऑर्डर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने नंबर भी दिया, आप नंबर से पर भी जाकर आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। सबसे पहले यहां पर अपडेट आई है यूपी scholarship को लेकर के, और यूपी scholarship की धांधली की जांच को लेकर के यहां पर जो है काम चल रहा है। ढाई सौ संस्थानों की होगी जांच, शुल्क वापसी के बाद घटे छात्र, फर्जीवाड़े की आशंका। पहले चरण की जांच में 18 जिले जो हैं वो शामिल हैं। लखनऊ से यहाँ पर अपडेट आई कि प्रदेश में ऐसे ढाई सौ संस्थानों को चिन्हित किया गया है जिनमें शुल्क वापसी की सुविधा का लाभ लेने के बाद छात्रों ने बीच में ही उस पाठ्यक्रम की पढ़ाई छोड़ दी है। 18 जिलों के ऐसे संस्थानों की अब जांच की जाएगी। इसके लिए समाज कल्याण निदेशालय ने टीम बनाई है। आमतौर पर यह देखा जाता है कि दो या तीन वर्ष के पाठ्यक्रम में विद्यार्थियों को शुल्क भरपाई के साथ छात्रवृत्ति की सुविधा देने पर वे पढ़ाई पूरी करते हैं, लेकिन इस बार छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति योजना के आंकड़ों का विश्लेषण किया गया तो हैरत में डालने वाले तथ्य सामने आए हैं। तमाम संस्थानों में पाठ्यक्रम के प्रथम या द्वितीय वर्ष में विद्यार्थियों को इस योजना का लाभ दिया, लेकिन इनमें से काफी विद्यार्थियों ने द्वितीय या तृतीय वर्ष में प्रवेश ही नहीं लिया। सामान्यतः ऐसा तब होता है जब संस्थानों में फर्जी छात्र दिखाए जाते हैं। ये यहाँ पर एक बड़ी अपडेट निकल कर आई है। इनके इस अगर हम आर्टिकल की बात करें, इसमें यह बताया गया है कि बहुत सारे जो संस्थान है वहां पर फर्जी तरीके से नाम लिख दिया गया, उनकी scholarship ले ली गई और बाद में उसका एडमिशन नहीं करवाया गया है। यहाँ पर एक बड़ी अपडेट आई है और आप सभी को पता है कि जो अच्छे छात्र होते हैं, जो डिजर्व करते हैं scholarship, यानी गरीब छात्र होते हैं जिनको scholarship की बहुत ज्यादा आवश्यकता होती है, इन्हीं फर्जीवाड़े के जो है के कारण उन लोगों को scholarship नहीं मिल पाती है। इसलिए प्रदेश सरकार ने जांच कराने का फैसला किया है। जांच में उन संस्थानों को रखा गया जहां विद्यार्थियों की संख्या में असमान तरीके से कमी या वृद्धि हुई है। पहले चरण में सोनभद्र, लखीमपुर खीरी, कानपुर देहात, मेरठ, सहारनपुर, बरेली, मुरादाबाद, अलीगढ़, आगरा, अयोध्या, झांसी, इलाहाबाद, चित्रकूट, वाराणसी, आजमगढ़, गोरखपुर, बस्ती और गोंडा के करीब ढाई सौ संस्थानों की जांच होगी।
यहाँ पर बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है कि इनकी अब जांच जो स्टार्ट हो गई है और जिम्मेदारी किसको सौंपी गई तो जांच मंडलों और निदेशालयों में तैनात उप निदेशकों और संयुक्त निदेशकों में कराई जाएगी। प्रत्येक टीम में उनके साथ संबंधित जिला समाज कल्याण अधिकारी और समाज कल्याण अधिकारी विकास को भी लगाने को कहा गया है। टीमों को तत्काल जांच शुरू करने और शीघ्र रिपोर्ट देने के लिए कहा गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कॉलेज हैं, जो इंस्टीट्यूट हैं, वो फर्जी तरीके से छात्रों का नाम डाल देते हैं। scholarship जब आ जाती है तो फिर उनका एडमिशन नहीं होता। हालांकि उनका एडमिशन से क्या मतलब, एक कॉलेज वाले फर्जी नाम अपने तरीके से ही डालते हैं, उनकी scholarship को खुद रखना चाहते हैं। ठीक है, चलिए अगली अपडेट है railway group D भर्ती परीक्षा को लेकर के। तो यह भी अपडेट आई है प्रयागराज से कि रेलवे भर्ती बोर्ड प्रयागराज की लेवल वन ग्रुप डी की परीक्षा में कानपुर, रुड़की और मथुरा के बाद सोमवार को अलीगढ़ में दो नकलची पकड़े गए हैं। दोनों अभ्यर्थी एक ही सेंटर से पकड़े गए हैं। इनके खिलाफ आरआरबी प्रशासन ने विधिक कार्रवाई की है। आरआरबी प्रशासन द्वारा बीते कुछ दिनों से ग्रुप डी के तमाम पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा ली जा रही है। परीक्षा प्रयागराज समेत दस शहरों में बनाए गए केंद्रों पर हो रही है। इसी कड़ी में सोमवार को अलीगढ़ के IT ID gate Karsua स्थित एक परीक्षा केंद्र से एक अभ्यर्थी ईयरफोन के साथ तो दूसरा ब्लूटूथ डिवाइस के साथ पकड़ा गया। उधर सोमवार को परीक्षा दो पालियों में कुल 48 केंद्रों पर हुई। पहली पाली में 14,025 में से 6,126 तो दूसरी पाली में 14,023 में से 6,114 अभ्यर्थी शामिल हुए। RRB chairman R A Jamali ने बताया कि परीक्षा शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हुई। तो ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इक्का दुक्का अगर लोगों को हटा दिया जाए तो कोई दिक्कत वैसे ग्रुप डी की परीक्षा में नहीं। चौथे चरण का भी जो exam centre, exam city, exam date जो ये सब है वो चीज़ें आ चुकी हैं चौथे फेज के, वो भी छात्र अपना जो है देख सकते हैं। एडमिट कार्ड भी उसका आ जाएगा जल्द से जल्द, तो आप लोग उसको भी देख सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर ग्रुप डी में एक दो लोग इक्के दुक्के लोग पकड़े जा रहे हैं, बाकी कोई ज्यादा फर्क नहीं है। लेकिन एक जब से ज्यादा जो चौंकाने वाली बात आ रही है कि 50% छात्र भी परीक्षा नहीं दे रहे हैं, ये सबसे बड़ी चौंकाने वाली बात है। 14,025 लोग पहली पाली में थे, जिसमें से मात्र 6,126 देते हैं, यानी मात्र अगर हम बात करें तो सिर्फ 40 से 45% छात्र परीक्षा दे रहे हैं। परीक्षा बहुत सारे छात्र यहाँ पर छोड़ रहे हैं और इसका सीधा सा असर इसके कटाप पर पड़ने वाला है। कटाप कहीं ना कहीं ज्यादा नहीं जाएगी, कम जाएगी, क्योंकि परीक्षा जब लोग दे नहीं रहे हैं तो कटाप ज्यादा जाने का कोई मतलब नहीं है और पेपर भी ठीक ठाक लेवल का आ रहा है। चलिए अगली जो अपडेट है वो deled को लेकर के है और आपको पता है कि डेली जो है इस समय deled को लेकर के कोई ना कोई सूचना न्यूज़पेपर के माध्यम से हमें देखने को मिलती है। और यहाँ लिखा है कि पाँच सौ बयासी deled प्रशिक्षण संस्थानों में प्रवेश शून्य है, यानी एक भी छात्र ने नहीं लिया है एडमिशन। और आपको हम बता दें ओवरऑल जो है लगभग डेढ़ लाख से ज़्यादा जो सीटें हैं वो अब जो है deled में खाली हैं और deled में जो छात्र हैं वो एडमिशन नहीं ले रहे हैं, उसके बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। सबसे पहला और सबसे बड़ा रीजन तो यही है कि पिछले चार से पाँच साल हो गए हैं कोई भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती का ना आना, इसलिए जो छात्र हैं अब वो deled में एडमिशन नहीं ले रहे हैं। यहाँ पर अपडेट लिखा है कि प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक भर्ती टीजीटी के साथ b.ed प्रशिक्षकों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में भी अवसर दिए जाने के बाद से डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन प्रशिक्षण संस्थान अपने अब तक के सबसे खराब दौर में है। वर्ष 2022 सत्र के लिए प्रवेश की स्थिति यह है कि प्रदेश के पाँच सौ बयासी निजी deled प्रशिक्षण संस्थानों में किसी भी छात्र छात्रा ने प्रवेश नहीं लिया है। जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों में जहां पहले चरण में ही सीटें फुल हो जाती थी, वहाँ मेरिट के आधार पर दूसरे चरण की प्रक्रिया पूर्ण हो जाने के बाद भी सत्रह सीटें खाली हैं। अब सीधे प्रवेश के लिए जाने का अवसर मिलने पर अभ्यर्थी मिलने की उम्मीद है। यहाँ तक कि बताया गया है कि जो डायट है वहाँ पर अभी सत्रह सीटें खाली हैं। ठीक है, प्राथमिक शिक्षक भर्ती में 2018 से b.ed प्रशिक्षकों को भी शामिल होने का अवसर दिया गया है। इस तरह b.ed प्रशिक्षित अभ्यर्थी टीजीटी और प्राथमिक शिक्षक भर्ती दोनों में आवेदन कर सकते हैं, जबकि deled प्रशिक्षित सिर्फ प्राथमिक शिक्षक भर्ती में आवेदन कर सकते हैं। इस कारण देखो यहाँ पर इस न्यूज़पेपर के माध्यम जो कारण बताया जा रहा है ना वो काफी हद तक सही है। मैं बता सकता हूं कि भाई b.ed को प्राथमिक में शामिल किया गया है इसलिए जो है छात्र deled छोड़कर b.ed कर रहे हैं, ये सही है, लेकिन कुछ ही हद तक सही है। सबसे ज्यादा जो यहाँ पर चिढ़ है छात्रों को यह है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती निकल ही नहीं रही है तो हम उसके प्रशिक्षण में भाग ही क्यों लें, क्यों करें अगर हम deled अगर कोई वहां भर्ती नहीं निकल रही है। आप लोग कमेंट के माध्यम से बताइए इसका क्या सबसे बड़ा रीजन हो सकता है कि deled में छात्र अब एडमिशन नहीं ले रहे हैं। आप लोग कमेंट के माध्यम से जरूर बताएंगे। यहां पर लिखा है कि इसका अनुमान इसी से लगाया जा सकता है कि उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने सत्र 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए थे। तिथि बढ़ाई जाने के बाद भी तीस हजार छियासी निजी कॉलेजों में छाछठ डाइट वाराणसी के एक सिटी कॉलेज की कुल दो लाख सत्ताईस हजार एक सौ छब्बीस सीटों के सापेक्ष एक लाख सत्तर हजार सात सौ चार आवेदन आए। दो चरण में मेरिट के आधार पर अभ्यर्थियों को कॉलेज आवंटित किए गए। कुल पैंतालीस हजार एक सौ तिरपन अभ्यर्थियों को कॉलेज अलॉटमेंट हुआ, लेकिन कुछ अभ्यर्थियों ने कॉलेज अलॉटमेंट के बावजूद प्रवेश नहीं लिया। इसके पूर्व छब्बीस निजी प्रशिक्षण संस्थान मान्यता वापस ले जाने के अनुरोध के साथ नया प्रवेश न लेने को पत्र भेज चुके हैं। पीएनपी सचिव ने बताया कि दो चरण में प्रवेश की प्रक्रिया के बाद प्रदेश भर के निजी संस्थानों व डायट में एक लाख अस्सी हजार दो सौ आठ सीटें रिक्त हैं। इसमें डायट की सत्ताईस सौ पैंसठ सीटें शामिल हैं। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि काफी ज्यादा जो है स्थिति खराब हो चुकी है deled की। और अब आगे आते हैं अगली अपडेट की तरफ। अगली अपडेट जो है वो b.ed vs deled को लेकर के है, इसकी सुनवाई को लेकर के। तो आप सभी लोगों को हम बता दें इसकी जो सुनवाई होने वाली है वो कल जो है इलाहाबाद हाईकोर्ट में सुनवाई होने वाली है। मैंने शाम को भी वीडियो के माध्यम से आपको बताया था कि जो है काउंटर फाइल जो है यहाँ पर कर दिया गया है b.ed वाले छात्रों के लिए आ, ने कर दिया है। बाकी इसकी जो सुनवाई वो कल होगी, तो जो भी अपडेट होगी वो मैं आपको बता दूंगा। चलिए आते हैं अगली अपडेट की तरफ। अगली जो अपडेट है वो ssc chsl को लेकर के है। S S, C H S L 2021 द्वितीय प्रश्न पत्र की परीक्षा 18 को, कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल परीक्षा 2021 के द्वितीय प्रश्न पत्र की परीक्षा 19 सितंबर को पेन पेपर मोड में होगी। यूपी और बिहार के एक जिले कानपुर और पटना में यह परीक्षा होगी। अभ्यर्थी प्रवेश पत्र परीक्षा तिथि से 4 दिन पहले वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे। तो यहाँ पर परीक्षा की डेट आ चुकी है और 19 सितंबर को जो यहाँ पर परीक्षा होने वाली है। चलिए तो फिलहाल ये रही आज की अपडेट। और एक अपडेट और है छोटी सी, इसको भी देखते हैं। एक पद एक आवेदन इक्कीस सौ उनतीस फिर भी नहीं मिल सके योग्य। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का सिस्टम प्रबंधक ग्रेड बी के एक पद के लिए भर्ती विज्ञापन और उसके लिए योग्य अभ्यर्थी न मिलने की यह खबर बहुत कुछ कहती है। आयोग ने इस एक पद पर भर्ती के लिए वर्ष 2021 में विज्ञापन जारी किया, जिसके लिए इक्कीस सौ उनतीस अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। परीक्षा कर, परीक्षा कराई गई तो सात सौ पच्चीस।
अभ्यर्थी शामिल हुए। इसमें सफल तीन अभ्यर्थियों को साक्षात्कार के लिए बुलाया गया। तीन में से दो ही अभ्यर्थी पहुंचे, लेकिन अनिवार्य अर्हता न होने से किसी का चयन नहीं हो सका। यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से एक पद पर भर्ती निकाली गई थी, जिसमें इक्कीस सौ उनतीस अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। ठीक है, पेपर देने जो है 725 लोग गए और लेकिन बाद में कोई सेलेक्ट नहीं हुआ, यानी कि ये जो एक पद की भर्ती थी वो भी भर्ती जो है खाली की खाली रह गई। तो फिलहाल आज के लिए इतनी सारी अपडेट थी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज आप लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो तुरंत आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको सारी रियल और ऑथेंटिक अपडेट ऐसी ही मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।